फ्रेंड्स money maker में आपका बड़े दिल से स्वागत है। आज हम बात करने वाले शुगर इंडस्ट्री में बिलोंग करने वाला एक स्टॉक्स Uttam शुगर्स मिल्स, जिसका स्ट्रॉन्ग परफॉर्मर है और अंडर रेडर में भी रहने के लिए बोला है। पिछले छः महीने का अगर रिकॉर्ड हम देखें तो पिछले छः महीने से शुगर इंडस्ट्री में कोई भी बढ़ोतरी नहीं हो रहा है। एक कंसोलिडेट मोड में, एक कंसोलिडेट फ़ेज़ में आपका ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है और जिसका ब्रेकअप जिसका ब्रेकआउट आप कुछ ही दिन पहले ही आपका शुगर इंडस्ट्री दिखा चुका है। लेकिन निफ्टी आपका साथ ना देने की वजह से अब ये शुगर इंडस्ट्री जो है कमज़ोर पड़ रहा है। लेकिन अब धीरे धीरे निफ्टी में भी सुधार आएगा तो ये स्टॉक बहुत ज़्यादा, ये सेक्टर जो है बहुत ज़्यादा आउट परफॉर्म कर, करने वाला है October के महीने में। क्योंकि आपका सबसे बड़ी बात है कि वो two forty nine point nine five में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आपका one point three four percent का तेज़ी दिखा चुका है और twenty five point eight six percent fifty two week low में अंडर वैल्यू में स्टॉक मिल रहा है। दोस्तों मेरा राय रहेगा इस स्टॉक को बाई करके चलने का और 300 के सीधा सीधा टारगेट आप लेके चल सकते हो, क्योंकि आउट परफॉर्म October के महीने से होने वाला है। क्योंकि नितिन गडकरी सर की तरफ से जो इथेनॉल ब्लेंडिंग है वो 20 परसेंट October से एकदम 120 परसेंट होना ही होना है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और नितिन गडकरी सर पहले भी आपका स्टील सेक्टर को भगाने के पीछे उनका सबसे बड़ा राय था और अभी उन्होंने आपका फ्यूल को लेके और प्राइसिंग ऑफ फ्यूल को लेके बहुत ज़्यादा चिंता सता रहा है। तो ये स्टॉक जो है बहुत ज़्यादा आउट परफॉर्म करने वाला है। सबसे बड़ी बात है कि ये स्टॉक का जो इथेनॉल ब्लेंडिंग होने वाला है October महीने से शुरू हो जाना है और इसी वजह से आपका प्रोडक्शन जो है इथेनॉल कंपनी जितने भी आपका शुगर इंडस्ट्री है वो पहले से ही आपका सरप्लस में प्रोडक्शन करके इथेनॉल रख दिया है ब्लेंडिंग के लिए, क्योंकि डिमांड आएगा October से, इनको पता था। तो 39 परसेंट आपका रिटर्न दे चुका है 50 के कंपेयर, निफ्टी 50 के कंपेयर में, और 953 का आपका सीधा सीधा इंडस्ट्रियल्स बिलो मीडियन दिखा रहा है और नेगेटिव 9 और पॉजिटिव 14 है। तो यहाँ से एक अच्छा आपको रिटर्न निकल कर आ रहा है कि हाँ कम से कम जो स्टॉक जो है पॉजिटिविटी में है, टेक्निकली पॉजिटिव है और देख सकते हो कि सीधा सीधा ये ट्रेंड जो है अप ट्रेंड पकड़ चुका है और 250 का 250 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। और सबसे बड़ी बात है कि 248 के आसपास से एक सीधा सीधा एक सपोर्ट में ही खड़ा है दोस्तों। तो ये एक सीधा टारगेट सपोर्ट लेते हुए 246 से लेके 248 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट को लेते हुए 325 अब इसका टारगेट रहेगा, लेकिन short term target, near term target रहेगा तीन सौ रुपये का लेकर आप चल सकते हो। वॉल्यूम और प्राइस भी आएगा धीरे धीरे, तो एक अच्छा खासा बाउंस बैक मिलेगा। मार्च क्वार्टर से जून क्वार्टर में 200 करोड़ का सीधा सीधा प्रॉफिट है और ऑपरेटिंग एक्सपेंस भी उस हिसाब से 200 करोड़ ज़्यादा हो गया और ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर देखा जाए इस हिसाब से एक्सपेंस 200 करोड़ ज़्यादा हुआ तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट थोड़ा बहुत कम हुआ है। और बाकी टेक्निकली बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है दोस्तों। और सबसे बड़ी बात है कि स्टॉक जो है अभी बियरिश जोन से बुलिश जोन में जाने वाला है और सबसे फास्ट रेजिस्टेंस 253 में है और सेकंड रेजिस्टेंस 261 और थर्ड रेजिस्टेंस 265 में दिखाई दे रहा है। फास्ट सपोर्ट देख सकते हो 242 का है, सेकंड सपोर्ट 238 और थर्ड सपोर्ट 231 का। तो ये एक टेक्निकली सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन बता दिया है। मेरे ख्याल से 246 इसका बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, क्योंकि पिछले दिन भी ट्रेडिंग सेशन में 246 का सपोर्ट लेते हुए आगे मूव हुआ था। आरएसआई देख सकते हो कि अभी ओवरसोल्ड जोन के आसपास है, लेकिन एमएफआई 52 पे पहुंच गया, मतलब 50 परसेंट ओवर क्रॉस कर गया। तो यहाँ से सीधा सीधा एक बाउंस बैक देख सकते हो कि 10 से 20 परसेंट बहुत शॉर्ट टर्म में आपको देखने को मिलेगा। अगर एक महीने का रिटर्न देखा जाए तो minus seven point three percent उतना दिया नहीं है, लेकिन तीन पर तीन महीने का अगर देखा जाए तो उतना दिया नहीं, क्योंकि कंसोलिडेट बहुत ज़्यादा कर रहा था। और पिछले आपको पता ही है कि ये स्टॉक जो पहले से होल्ड करके बैठे हैं कि एक एक दिन में ये ट्वेंटी परसेंट का अपर सर्किट लगाने वाला स्टॉक है। तो अनिल कुमार गोयल सर ने भी आपका 4.8 परसेंट स्टॉक उठा के रखा है। उनको पता है कि ये स्टॉक जब भागता है शुगर इंडस्ट्री तो बहुत तेज़ भागता है। और एफएमसीजी सेक्टर में बिलोंग करने वाला ऑयल कंजप्शन होगा ही होगा दोस्तों। उस हिसाब से आपका सबसे बड़ी बात है कि एक शुगर जब भी इथेनॉल उसका प्रोडक्ट बना के जब इथेनॉल का डिमांड बढ़ता रहेगा ब्लेंडिंग के साथ साथ, तो बहुत तेज़ी ये स्टॉक में आते हुए दिखेगा। F I I D I अपना माल इंक्रीज़ किया है one point point one three percent से लेके पॉइंट फोर टू परसेंट का इंक्रीज़ किया है। और सबसे बड़ी बात है कि कॉर्पोरेट एक्शन आपका फिफ्टीन सितंबर को दो रुपीज़ का हो चुका है। और buying position sixty nine percent लोग अभी भी बाइंग का राय दे रहा है और न्यूज़ भी निकाल के आ रहा है, देखो अपॉइंटमेंट ऑफ स्टैट्यूटरी, तो सब कुछ आपका पॉजिटिव पॉजिटिव न्यूज़ है दोस्तों। और शेयर होल्डर का भी कंपनी अप्रूव किया है। और सबसे बड़ी बात है कि ये स्टॉक जो है टेक्निकली बहुत ज़्यादा बुलिश बन चुका है और और ज़्यादा आने वाले टाइम पे बाइंग जोन में है। अभी भी इस, इस स्टॉक में बाइंग जोन अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रहा है, क्योंकि आपका एम एफ आई और आर एस आई अभी जस्ट 52 एंड 42 में है, तो यहाँ से सीधा सीधा एक अप ट्रेंड पकड़ सकता है। शुगर इंडस्ट्री पिछले छः महीने में कुछ नहीं भागा है, सिर्फ कंसोलिडेट करता गया, एक रेंज बाउंड कंसोलिडेट करता गया, तो सीधा सीधा इसका ब्रेकआउट देके। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए और पाने के लिए सब्सक्राइब कर लो आप के चैनल money maker को, और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलना। तीन सौ रुपये का टारगेट रहेगा October लास्ट तक। Thanks for.